मैं आपको एक कहानी बताती हूँ, बहुत छोटी थी, 12-13 साल की होगी, अनोखे लाल मेरे दोस्त अमेठी से आये हैं, अमेठी की एक बात है, मेरे पिता जी प्रधान मंत्री थे, उनके साथ मैं अमेठी के दोरे पे गई, आपको मालूम होगा, वो उसका सांस्तियच छेत्र होता था, खुद जीब चलाते हुए वो गए, मैं उनके साथ साथ बैठी थी, हम एक गाओं में पहुँचे, गाओं में हम उत्रे, और सड़क पल चल कर, कुछ लोगों से बातचीत करने लगे, अचानक एक महिला उठी, बहुत जोर-जोर से डाटने लग गई मेरे पिताजी को, तो मैं खुद चौंक गई, क्योंकि पिताजी से थोड़ा सा दर तो बच्चों को होता ही है, लेकिन उसके उपर से वो प्रधान मंत्री थे, और मैंने ऐसे नहीं देखा था कि कोई उनको ऐसा डाट सके, तो डाटने लगी कि भाई मेरी सड़क है, पानी बरसा था, पूरी सड़क डूब गई है, उसमें तुमने क्या किया, और मेरे पिताजी उनको जवाब दे रहे थे, तो ये उस समय की राजनीती है, गाड़ी में बैठे मैंने कहा, बुरा नहीं लगा पापा, कहतें बिल्कुल नहीं, ये मेरा कर्तव्य है, और ये उसका कर्तव्य है, उस महिला का, कि मुझे याद दिलाए, मुझे बताए, कि यहाँ ये समस्या है, इस समस्या को सुलजाओ, मैं आपको एक कहानी बताती हूँ, बहुत छोटी थी, 12-13 साल की होगी, अनोखे लाल मेरे दोस्त अमेठी से आये हैं, अमेठी की एक बात है, मेरे पिता जी प्रधान मंत्री थे, उनके साथ मैं अमेठी के दौरे पे गई, आपको मालूम होगा, वो उसका सांस्नियच छेत्र होता था, खुद जीब चलाते हुए वो गए, मैं उनके साथ साथ बैठी थी, हम एक गाओं में पहुँचे, गाओं में हम उत्रे, और सड़क पल चल कर, कुछ लोगों से बातचीत करने लगे, अचानक एक महिला उठी, बहुत जोर-जोर से डाटने लग गई मेरे पिताजी को, तो मैं खुद चौंक गई, क्योंकि पिताजी से थोड़ा सा दर तो बच्चों को होता ही है, लेकिन उसके उपर से वो प्रधान मंत्री थे, और मैंने ऐसे नहीं देखा था कि कोई उनको ऐसा डाट सके, जब प्रधान मंत्री तक नेता को एहसास होता था कि जनता के प्रती उसकी जवाब दे ही है, गाड़ी में बैठे मैंने का बुरा नहीं लगा पापा, कहतें बिलकुल नहीं, ये मेरा कर्तव्य है, और ये उसका कर्तव्य है, उसमहिला का कि मुझे याद दिलाए, मुझे बताए, कि यहाँ ये समस्या है, इस समस्या को सुलजाओ.